तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Minecraft Pocket Edition और Bedrock Edition में Amethyst Dior को कैसे ढून दे दो मिनट के अंदर तो वीडियो को ज़रा सब इसके मत करना वीडियो को शुरू करते हैं तो आप लोगों को जिस भी वर्ल में Amethyst Dior को ढूनना है उस वर्ल की आपको सीड लगे की सीड को कहीं पर नोट कर लेना नोटबूक या पेज पर फिर उसके बाद हमें Google को ओपन कर लेना है फिर जैसे आप Google पर जाओगे आपको वहाँ पर सर्च करना है चंग बेस बायों फाइंडर फिर जो सेकेंड आप्शन आएगा सीड मैप उस पर क्लिक करना है तो फिर आप जैसे यहाँ पर पहुंच जाओगे आपको यहाँ पर अपनी सीड डाल देनी है और सीड जो है अप्शन आएगा यहाँ पर जाने के बाद जीओड जो ऑप्शन है उसको और रखना है और स्पाउन पॉइंट उसके अलावज इतने भी उन सब को डी सिलेक कर लेना है सिर्फ अपना जीओड और स्पाउन पॉइंट को सिलेक करना है और फिर बाद में इसे बंद कर देना फिर इसके बाद है अपने को जो है इस में जूम इन करना है हाथों से कर सकते जूम इन इनेबल टच कंट्रोल कौन रखना फिर देखो जो है मैं 30 जी ओर से उनकी अब यानि की कोडिनेट्स आपको मिल जाएंगे कोडिनेट्स आपको नोट कर लेने कई पर फिर मैं हाँ ठीड में अपनी सीड डालेता हूं जिसके कोडिनेट्स मुझे मिले है चंग बेस से तो सेम सीड डाल दिया और मैं क्रेट कर लेता वर्ल्ड और मैं यहापे स्पाउन हो चुका हूँ तो चलो अब मैं उन कॉडिनेट्स पर जाता हूँ जहाँ पर अपने को अमेथिस का जीयोड मिलने वाला है तो चलते हैं उस कॉडिनेट्स पर और यह हम पहुच चुके हैं करेंगे क्योंकि आइट्रस्ट चंग बेस तो मुझे पाता है यह सही जगे पर अपने को निकालेगा और फिर वह लगता है हम पहुच चुके और यह आ गए यह देखो एमेथिस जीयोड जो हमें डूड़ना था दो मिनिट के अंदर मिल चुका है बहुत इजी था बहुत स के रखा है मैंने देख लो एक बार अगर पसंद आता थे चैनल को सब्सक्राइब करो दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करो और और क्या बहुत सकता हूं मैं अगली वीडियो की तेहरी करने जाता हूं आपना ध्यान रखना चलो बाही